Hello everyone, welcome to Star IQ. Star IQ के वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज 20 अगस्त 2023 के haryana current affair इस पार्टिकुलर वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं। आइए आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन की शुरुआत करते हैं। आप सभी को राधे राधे। मेरे प्यारे दोस्तों, कल आपसे सवाल पूछा था मैंने, उसका सही जवाब क्या होगा? Which is the longest bone in human body, हमारे शरीर में सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? तो इस सवाल का ठीक आंसर रहेगा फेबुला, यानी कि हमारे शरीर में, सॉरी माफ़ करना, सबसे लंबी हड्डी फीमर है। पैर की हड्डी, ये एफ देख के पड़ गया मैं, ठीक है ना, ये पैर की हड्डी है, फिबुला और टीबिया दोनों ही हमारी पटेला बोन के नीचे दोनों आती है, लेकिन सबसे लंबी हड्डी जांघ की होती है जो कि फीमर कहलाती है। सबसे छोटी स्टेपिस है जो कान की होती है। सबसे मजबूत जो होती है ना जबड़े की हड्डी होती है, ये भी याद रखना आप लोग। आप लोग अगर H S S C group D की प्रिपरेशन करना चाहते हैं या चंडीगढ़ पी आर टी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, दोनों की ही बैच आपको अवेलेबल मिलेंगे। Star IQ Education application पे लॉगिन करिएगा और के साथ आप लोग इन बैचेस को ले सकते हैं अपनी प्रिपरेशन के लिए। मेरे दोस्तों, कल आपसे स-, आ, सवाल जो पूछा था उसका तो खैर आंसर हो गया, लेकिन आज का जो पहला करंट अफेयर है वो ये है कि हरियाणा में हर जिले में 50 से 100 दुकानों का एक बाजार सिर्फ सेल्फ हेल्प ग्रुप और उनके उत्पादों की बिक्री के लिए बनाया जाएगा। इसे कौन से बाजार की संज्ञा दी जाएगी? तो इसे स्पेशली बाजार की संज्ञा दी जाएगी जिसका नाम है सांझा बाजार। आपको अच्छे से पता होगा कि अभी हाल ही में कल ही के दिन हम लोगों ने तीज सेलिब्रेट की थी और उस तीज का जो एक्चुअली राज्य स्तरीय प्रोग्राम इस बार हुआ था हरियाणा के अंदर, वो हुआ था कहाँ पे? पानीपत के अंदर हुआ था। खैर सच कहूँ तो त्यौहार इस बार कैसे आया था कुछ ज़्यादा महसूस नहीं हुआ, लेकिन मुझे ये बहुत ढंग से याद है जब स्कूल में होते थे ना तो ये दिन कुछ खास हुआ करता था। खैर ज़माना बदल गया है, ज़माना बहुत फास्ट हो गया है और चलते चलते त्योहारों को तो धीरे धीरे भूल ही रहे हैं। अब तो शायद लगता है साल में एक या दो त्यौहार, दिवाली और होली, यही थोड़े से बड़े हैं। क्या है इसके पीछे कारण, आपका विचार क्या है? क्या ये चीज़ें सही हो रही है जब हम मॉडर्नाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, वो चीज़ ठीक है क्या, या ये हमें पुरानी संस्कृति के अकॉर्डिंग अपने सारे त्यौहार उसी के अनुसार वैसे ही समय लगा के मनाने चाहिए? आपका क्या मत है? वैसे ये लीक से हटके बात है, पर वैसे ही मन किया तो मैं पूछना चाहता हूँ आपकी राय। एनीवे, तीज महोत्सव था और तीज महोत्सव पर जो समूह की बहन बेटियां हैं इनके लिए मुख्यमंत्री जी ने एक घोषणा की थी क्या कि 50 से 100 दुकानों का एक बाजार सिर्फ सेल्फ हेल्प ग्रुप जो अपने <laughs> तौर पे जो है ना एक्चुअली महिलाएं अपने लिए बेसिकली जो है ना स्टार्ट किया है उनके लिए ही, जो जैसे मान लेते हैं कोई सिलाई का हो सकता है ग्रुप, ये हो सकता है कोई कढ़ाई बुनाई का हो सकता है, इनके लिए एक बाज़ार होगा जिसको सांझा बाज़ार की संज्ञा दी जाएगी। मतलब हरियाणा के हर ज़िले में सांझा बाज़ार खोला जाएगा। जैसे इस टाइप से, जैसे गुड़िया है ये हाथ से बनाई हुई, ये कुछ ऐसे बैग वगैरह है, या कुछ ऐसे कोई भी है ये आपके, तो ये डिज़ाइनिंग जो है ना एक्चुअली सेल्फ हेल्प ग्रुप के द्वारा बनाए गए हैं और इनके लिए एक स्पेशली बाज़ार होगा।
तो ये पॉइंट आप लोगों को ज़रूर याद रखना है डियर। और इसके अलावा मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की है कि बेटियों की शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कम उपयोग वाले बुनियादी ढांचे वाले सरकारी और निजी पॉलिटेक्निक कॉलेज को ऐसे कॉलेज की मांगों और आवश्यकताओं के आधार पर महिला डिग्री कॉलेज में अपग्रेड कर दिया जाएगा। कई बार ऐसा होता है कि लड़कियों को बहुत दूर तक भेजा नहीं जाता है, सिक्योरिटी इशू के चलते हुए भी, ट्रांसपोर्ट इशू भी हो जाता है, कई सारे इशू आते हैं। इस कारण कॉलेजों को ही महिला डिग्री कॉलेज के रूप में अपग्रेड कर दिया जाएगा, या आपके जो प्राइवेट पॉलिटेक्निक कॉलेज वगैरह हैं इनके या ऐसे कॉलेजों की मांग के ऊपर। हरियाणा कृषि विभाग अब फसलों के उत्पादन और नुकसान के लिए आंकलन के लिए किसकी मदद लेगा? ये क्वेश्चन है सुपर इंपॉर्टेंट, आपके एग्जाम ओरिएंटेड सवाल है, सीधा सीधा आपके एग्जाम में बनने वाला क्वेश्चन है ये। इसका ठीक आंसर है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जिसको एआई कहते हैं। आपने मुझसे कंप्यूटर में पढ़ा होगा कि एआई की बात करते हैं तो एआई का मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और ये फिफ्थ जनरेशन का पार्ट है। आजकल के समय में आप कह सकते हो कि एआई का बहुत ज़्यादा वैल्यू या बहुत ज़्यादा बोलबाला है। एआई का सहारा आपको लेना ही पड़ेगा। मैं तो आपको एक हिदायत दे सकता हूँ, वो ये है कि अगर आपको कंप्यूटर आता है तो आप बहुत अच्छी बात में है, लेकिन अगर आपको नहीं आता है तो आप समय निकाल के एक या दो घंटे के लिए कंप्यूटर सेंटर ज़रूर ज्वाइन करिएगा। कोई भी कंप्यूटर, थ्योरेटिकल कंप्यूटर तो खैर फिर भी मैं पढ़ा दूंगा आपको, या कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए क्रैक भी हो जाएगा, लेकिन फिर भी आप जॉब लग जाएंगे गवर्नमेंट तो भी आपको कंप्यूटर की बहुत ज़्यादा नीड है। चार पाँच साल और समझ लीजिएगा, ये कुछ ऐसा ज़माना है, इसके बाद में सब कुछ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू होगा। कंप्यूटर ने जो मैन पावर है वो बहुत कम कर दी है। आप अगर इस समय के दौड़ के साथ अपने आप को बदलाव में ले आएंगे तो बहुत अच्छा है। अदरवाइज़ आपने देखा होगा किसी ज़माने में नोकिया है वो सरताज हुआ करता था, ब्लैकबेरी मुझे अच्छे से याद है, मैंने घर वालों से रो धो के ये फ़ोन लिया था। बहुत महंगे फ़ोन आया करते थे, सत्रह हज़ार बीस हज़ार। ये बात दो हज़ार बारह तेरह की ही है, ज़्यादा पुरानी नहीं है। और उस समय में भी ये बहुत ज़्यादा चर्चा में थे फ़ोन, नोकिया, ब्लैकबेरी, इनके फ़ोन। और आज आप देखिएगा कौन इनको लेना पसंद करेगा। और जो कंपनी आप जानते ही नहीं थे, जैसे एग्जांपल से वीवो है, ओप्पो है, रियलमी है, नथिंग है, न जाने कितनी कंपनियां आ गई है। इन्होंने अपने आप को समय के साथ बदला और बदला तो आज सबके बीच में ये पहुंच गई है कंपनियां। बहुत ज़रूरी है, मैं तो आपको ये हिंट दे सकता हूँ या अपनी तरफ से सलाह दे सकता हूँ। आजकल सलाह ही तो बहुत ज़रूरी होती है और सही सलाह मिल जाए तो क्या पता जीवन भी बदल जाए। तो मेरी तरफ से सलाह है कि आप लोग पहले इनिशियली कंप्यूटर सीखिएगा, अगर नहीं आता है आपको, उसके बाद में आप लोग इसके अंदर एडवांस चीज़ें, ज़रूरी नहीं है कि किसी आप कोचिंग सेंटर पे ही जाएं, भैया आपके हाथ में यूट्यूब है, आपके हाथ में मोबाइल फ़ोन है, इसमें आपके बहुत सारे कोर्स है, बेहतरीन कोर्सेस है, फ्री ऑफ कॉस्ट भी मिल जाएंगे। या कुछ कोर्सेस अगर कोई सिखाता है तो नॉमिनल से चार्ज भी देने पड़े तो कोई ख़ास बड़ी बात है नहीं। ऐसे भी हम खाने पीने पहनने पे लगा ही देते हैं, तो दो चार सौ पाँच सौ हज़ार तक अगर लगता है स्किल को सीखने के लिए तो कोई ज़्यादा बुरा नहीं कहा जाएगा उसको। ये एक पॉजिटिव इन्वेस्टमेंट है आपके लिए।
अब आप खुद ही देखिएगा, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, फसलों के प्रोडक्शन के लिए ए का एआई का यूज़ कर रहा है। हालांकि ये कोई ये पहला नहीं है, पहली बार ये जम्मू कश्मीर में हो चुका है। ये कैसे होगा मैं आपको पूरा बताता हूँ। एक्चुअली 17 अगस्त 2023 को हरियाणा कृषि विभाग के निदेशक नरहरि सिंह बांगड़ ने बताया है कि कृषि विभाग अब फसलों का उत्पादन यानी कि प्रोडक्शन या उनके नुकसान के लिए, लॉसेस के लिए उनका पूरा का पूरा चेकअप करने के लिए एआई का सहारा लेगा। अब एक्चुअली इसके अंदर होने ही कैसे वाला है, जो कि जैसे एआई का मतलब है कि एक मशीन इंसान की तरह काम करे, जिसमें निर्णय लेने की क्षमता हो, डिसीजन मेकिंग पावर हो। आज का कंप्यूटर उसके पास डिसीजन मेकिंग पावर थोड़ी ना है, उसको तो आप चलाते हो। अब मेरा कंप्यूटर है, इसको मैं चला रहा हूँ, अब मैं लिख रहा हूँ लाइन तो लिखी गई, नहीं लिखा तो नहीं लिखी गई। ये कर ये तो कंप्यूटर मेरे डिपेंड हो गया ना। लेकिन एक कंप्यूटर को मैं कह दूं कि ये काम कर देना तो वो कहने पे ही कर देगा, या एक इंसान की तरह अपने आप ही सोच सोच के काम करने लग जाए तो उसको आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहा करते हो सिंपल तौर पे। तो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हर साल फसलों के लिए रकबे के हिसाब से अनुमानित उत्पादन का आकलन करता है। इसके लिए एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जो है ना निश्चित क्षेत्र को चयनित कर उसमें फसल उत्पादन का अंदाज़ा लगाते हैं और साथ ही बीमारी या अन्य कारण से फसलों के नुकसान के आकलन के लिए कर्मचारियों के ऊपर निर्भर रहते हैं। लेकिन अब एआई मॉडल आ गया है और इसमें सैटेलाइट और अन्य माध्यम से हर सप्ताह फसलों के फोटो लिए जाएंगे। हर सप्ताह दिए जाने वाले फोटो में फसल के रंग, पौधों की लंबाई, पत्तियों की जो आपकी लंबाई वगैरह कह सकते हो, उसको एआई मॉडल के थ्रू एक्चुअली अपने आप स्टडी किया जाएगा। उसमें भी ह्यूमन की जरूरत नहीं है। फोटो ले लिया सैटेलाइट से, अपने आप स्टडी की जाएगी कितने दिनों में कितनी ग्रोथ हुई है। जैसे हमारा बीएमआई होता है ना, बॉडी मास इंडेक्स, ऐसे ही आपका ये अपने आप चेक किया जाएगा। हर मतलब एआई मॉडल फसल के बीच में और कटाई से पहले जो है ना दो बार रिपोर्ट देगा। इसका अंदाज़ा लग जाएगा कि तकरीबन फसल है उससे कितना ज़्यादा तो प्रोडक्शन होगा, किस प्रकार की बीमारी का इसके ऊपर असर है और कितने दिनों में इस बीमारी को ठीक किया जा सकता है। और ओवरऑल इससे ये भी पता लग जाएगा कि सरकार को कितना मुआवजा देना है। इसमें भी एक्चुअली धोखाधड़ी होती है। देखो ऐसा है कि नुकसान होता है तो देना ही चाहिए, लेकिन सरकार की तरफ से देखा जाए बिना नुकसान के भी कई बार भरना पड़ता है, तो ये सब कुछ सिस्टमेटिक हो जाएगा। एक बात ये भी इंपॉर्टेंट है कि किसानों को भी बेनिफिट होगा कि शिकायत करने जाना नहीं पड़ेगा कि भाई हमारी फसल ख़राब हो गई है, प्रोटेस्ट नहीं करना पड़ेगा, हमें आप लोग मुआवजा दीजिएगा। ये अपने आप ही चेक करके मुआवजा दे सकेगा। ये भी एक बड़ा बेनिफिट है। फसल ख़राब होगी, आंकड़ा आ ही गया है पहले ही, तो ये भी एक बहुत बड़ा बेनिफिट हो जाएगा। तो इससे एआई से सारा डेटा है, डेटा पे काम होता है तो ही तो मज़ा आता है, डेटा पे काम होगा। इसका जो फर्स्ट फेज होगा ना, उसमें धान है, गेहूं है, सरसों है, कपास है, इनको शामिल किया जाएगा। और सबसे पहले इसे करनाल और हिसार जिले के अंदर सेलेक्ट किया गया है, मतलब इन दो डिस्ट्रिक्ट के अंदर इनिशियली स्टार्ट किया जाएगा। तकरीबन 7 करोड़ रुपए इस पूरे टोटल प्लान के ऊपर खर्च किए जाएंगे। इसके बाद जो है ना और आगे 7 जिलों के अंदर इसको लेके जाया जाएगा। धीरे धीरे मतलब ये पूरे हरियाणा में लाया जाएगा। इनिशियली पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे लाया जाता है। पायलट प्रोजेक्ट का सिंपल सा मतलब होता है कि कुछ एरिया के अंदर उसको ट्रायल लेना। इसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार, मतलब ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम कह सकते हो आप लोग, जिसमें 60% सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो हेल्प करेगी, 40% राज्य सरकार लगाएगी इस टोटल पैसे का।
फ़ायदा क्या हो जाएगा सर? फ़ायदा देखिएगा, अगर मैं समराइज़ करूं इस चीज़ को तो सिंपल सी बात है कि फसल का प्रोडक्शन कितना होगा और इसके अलावा जो है ना फसल के भाव तय करने में भी आसानी होगी। क्योंकि क्या होता है कि कम अगर मान लेते हैं कोई फसल है तो जाहिर सी बात है डिमांड बहुत, मान लेते हैं कि गेहूं कम हुई तो उसकी डिमांड बढ़ गई तो अब आप उसको बहुत महंगी मान लीजिएगा, तो ये सब चीज़ें जो है ना भाव तय हो जाएगी, जैसे टमाटर के साथ हुआ था आपका। इसके अलावा जो है ना मानव श्रम, यानी कि यूँ समझिएगा ह्यूमन वर्क तो ख़त्म हो ही गया, जाके चेक नहीं करना, आग, जो आपके फ़ोटो नहीं लेने, मुआवजे के लिए कोई बात नहीं तैयार करनी, ये सब कुछ होगा ही नहीं, अपने आप ऑटोमेटिक फ़ोटो और इंसान का काम रिसर्च करने का होता है वो भी नहीं है, टाइम तो खैर बहुत ज़्यादा बच ही जाएगा। और पुरानी तकनीक के ऊपर जो खर्चा आ रहा है, मान लेते हैं ह्यूमन वर्क का भी खर्चा आ रहा है, वो भी ना के बराबर ही हो जाएगा आपका। जम्मू कश्मीर में सर आप कह रहे थे कि एक टेक्निक स्टार्ट की है, हरियाणा में तो देखो ये है, जम्मू कश्मीर में एआई टेक्निक से पता है आप कोई भी पौधे पे कोई भी फल लगा सकेंगे, अपने अकॉर्डिंग उस पौधे को कस्टमाइज कर सकेंगे। ये क्या है सर? जैसे आपने पॉली हाउसेस सुने? हाँ सर सुने हैं। तो पॉली हाउसेस में तो चलो ठीक है, लेकिन यहाँ पे पता है पौधे के पास एआई सेंसर होगा, उसको जो पौधे को टेम्परेचर चाहिए ना, जैसे मान लेते हैं कि पौधे को एग्जाम्पल से सर्दी लग रही है, अब ऐसा होता है सर? हाँ भाई, ये जब संजीव सजीव है तो सब कुछ हो सकता है, बायोटिक है ना, तो वो तो खैर हमें पता नहीं लगता, लेकिन जिसमें मान लेते हैं सर्दी इन द सेंस इसको टेम्परेचर बहुत कम हो गया, एआई इसका टेम्परेचर इंक्रीज कर देगा, टेम्परेचर ज़्यादा हो गया टेम्परेचर कम कर देगा। तो जेट जो टेम्परेचर अगर फिक्स हो गया, न्यूट्रिशन कितना चाहिए टाइम पे, अब इतना चाहिए, अब इतना चाहिए, वो टाइम पे सब कुछ सेट कर देगा, तो फिर समझो ना अपने आप ही पौधे का प्रोडक्शन बहुत ही ज़्यादा लिया जा सकता है इससे। ये टेक्निक जम्मू एंड कश्मीर में इंडिया में फर्स्ट टाइम स्टार्ट कर दी जा चुकी है आपकी। तो ये टेक्निक बहुत ही यूनिक और गजब की कह सकते हो, और ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम ओरिएंटेड था, काफ़ी ज़रूरी। हाल ही में किसे बिहार सरकार ने कर्पूरी ठाकुर सम्मान से सम्मानित किया है? तो बिहार सरकार ने अभी रिसेंटली कर्पूरी ठाकुर सम्मान से सम्मानित किया है डॉक्टर चंद्र त्रिखा को। और ये नाम शायद आपके लिए जाना पहचाना है क्योंकि आपने हरियाणा साहित्य अकादमी को पढ़ा है, उनके तो निदेशक है और उर्दू अकादमी के भी आपके जो है ना उपनिदेशक के रूप में या उपाध्यक्ष के रूप में सॉरी काम कर रहे हैं ये। तो बिहार सरकार ने राजभाषा पुरस्कारों की घोषणा की है, जिसमें 2020, 21 और 21-22 इसके लिए टोटल हिंदी सेवा सम्मान के लिए 24 साहित्यकारों को पटना के अधिवेशन भवन में भी रिसेंटली सम्मानित किया। इसमें 21-22 के लिए जो है ना सम्मानित किया गया है जननायक कर्पूरी ठाकुर पुरस्कार डॉक्टर चंद्र त्रिखा को। इसके अलावा और भी बहुत है, बीबी मंडल है, डॉक्टर इरशाद कामिल है, नागार्जुन पुरस्कार आ, मिला है भोला पंडित प्रणय, कई है, लेकिन हरियाणा के लिए आप एक याद कर लीजिएगा। इसको इनको जो है इस सम्मान के लिए 2 लाख रुपए नगद मिले हैं। वैसे मैं बता देता हूं कि ये टोटल सम्मान इनको मिले, इसमें 50,000 से 3 लाख रुपए के बीच में है। अलग अलग सम्मान है, जैसे महादेवी पुरस्कार है, इसके लिए 50,000 है। ये सभी तो याद करें, इतना ज़रूरी आपके लिए है नहीं। या जैसे मधुसूदन आनंद सम्मान है, मधुसूदन आनंद को जो है ना डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद शिखर सम्मान मिला, इस सम्मान के लिए 3 लाख रुपए मिलते हैं, ठीक है।
बीस इक्कीस के लिए भी सम्मानित किए गए। आप एक याद कर लीजिएगा, ये मोर देन सफिशिएंट है। बाकी अगर आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं एसएससी एग्जाम वगैरह की तो आप इनको पढ़ सकते हैं। इसका पीडीएफ मैं star IQ education Telegram channel है उस पर शेयर कर दूंगा ताकि आप पढ़ पाएँ इसे। डॉक्टर चंद्र त्रिखा है, जन्म तिथि इनकी जुलाई 1945 है, चंडीगढ़, और जन्म स्थान इसका एक्चुअली जो है ना ये पाक पटन पाकिस्तान जो है अब वर्तमान में, उस समय ये हिंदुस्तान का ही था। चंडीगढ़ में रिहाइश है इनकी। इनकी एजुकेशन क्या है, एम ए पी एच डी है हिंदी पत्रकारिता और पंजाब यूनिवर्सिटी से, और एक्सपीरियंस इनका बहुत है। उप संपादक दैनिक हिंदी मिलाप जलंधर 1964 से 66 तक रह चुके हैं। मुख्य उप संपादक रह चुके हैं ये, स्थानीय संपादक दैनिक हरियाणा पत्रिका के भी, राजस्थान पत्रिका का प्रकाशन 1970 से बहत्तर के दौरान, संवाददाता डी ट्रिब्यून ग्रुप के रह चुके हैं, प्रधान संपादक रह चुके हैं दैनिक जन संदेश के, प्रमुख संवाददाता रह चुके हैं दैनिक जागरण चंडीगढ़ के। अच्छा, इसके अलावा संस्थापक संपादक युग मार्ग के रह चुके हैं, अंग्रेजी दैनिक अखबार था ये। इसके अलावा डेमोक्रेटिक वर्ल्ड अंग्रेजी हिंदी 2009 से अब तक ही है, बल्कि ये निदेशक है हरियाणा साहित्य अकादमी के और निदेशक हरियाणा संस्कृत अकादमी के 2005 से 9 तक भी रह चुके हैं, लेकिन 2001 से 5 तक रहे थे और 19 से लेके अब तक निदेशक ये चल रहे हैं। उपाध्यक्ष तो मैंने बताया था हरियाणा उर्दू अकादमी के आई। इनके काव्य संग्रह भी है, जैसे पाषाण युग है, शब्दों का जंगल है, दोस्त अब पर्दा गिराओ, और यह और बात है, चलो नई वेबसाइट खोलें, जीवन संस्मरण इनके है मोरारजी देसाई और जयप्रकाश नारायण पे। ऐतिहासिक दस्तावेज जो है ना इनके कुछ लिखे हुए, जैसे वे 48 घंटे, वे दिन वे लोग, टूटी दीवार के आर पार, एक शहर की आत्मकथा, सूफी लौट आए हैं, विभाजन गाथाएं, विभाजन एक कला अध्याय, हरियाणा की सभ्यता, बड़ी रौनकें, फकीरों के डेरे, ये सब इनकी लिखी हुई है। विदेश यात्राएं काफ़ी कर चुके हैं, जैसे नेपाल, पाकिस्तान, सुरीनाम, जर्मन में भारत का साहित्यिक प्रतिनिधित्व भी कर चुके हैं ये। तो ये भी महत्वपूर्ण सवाल है आपके एग्जाम के लिए, अगर आप एचपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। हरियाणा में अभी रिसेंटली एक बहुत बड़ा प्रशासनिक फेरबदल हुआ है, जिसमें 44 आईएएस और एचसीएस ऑफिसर्स को ट्रांसफर किया है, जिसमें से एक बात आप मेन याद कर लेना, वो काफ़ी है कि संजय जून है ना, इनको अभी रिसेंटली मनोज कुमार की जगह प्रबंध निदेशक बनाया गया है, मैनेजिंग डायरेक्टर बनाया गया है। समझिएगा किन को, किसका, हरियाणा राज्य सहकारी फेडरेशन शुगर मिल एवं महानिदेशक सैनिक अर्धसैनिक कल्याण विभाग के अंदर, ठीक है। तो एक बात आप जरूर याद रखना। इसके अलावा एक प्रियंका सोनी है, डॉक्टर प्रियंका सोनी आईएएस है, उपायुक्त है पंचकुला की और मुख्य प्रशासक है श्री माता मनसा देवी श्राइन बोर्ड पंचकुला। इनको आदित्य दहिया की जगह पे जो है ना एजुकेशन एंड रिसर्च डिपार्टमेंट के अंदर हरियाणा में विशेष सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है। चलिए सर, हाल ही में किसे मिस तीज का खिताब मिला है? सिंपल सा सवाल है, पायल को मिला है। जयराम महिला पॉलिटेक्निक कॉलेज के अंदर हरियाली तीज के उल्लासपूर्वक मनाया गया था, वहाँ पे आ, ये सम्मान दिया गया है, ठीक है।
हाल ही में जॉर्डन में आयोजित अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में नीमली निवासी आरजू लुहाच ने कौन सा पदक जीता है? तो इसमें ब्रॉन्ज मेडल जीता है आरजू लुहाच ने। जॉर्डन के अंदर अंडर ट्वेंटी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में आरजू लुहाच ने ये शानदार प्रदर्शन किया और इनकी पांचवी अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता है ये। और एक्चुअली अगर बात की जाए आपकी आरजू के बारे में तो आरजू अंडर ट्वेंटी एशियन चैंपियनशिप के अड़सठ किलोग्राम भार वर्ग में खेलते हुए आरजू ने कांस्य पदक हासिल किया। इसके अलावा 2021 से में 22 से 26 जून तक किर्गिस्तान के बिश्केक में जो अंडर 23 कुश्ती चैंपियनशिप में सिल्वर मेडल लिया था। इसके अलावा एशियन अंडर 20 में भी गोल्ड मेडल जीता हुआ है। 19 और 20 में आयोजित सब जूनियर नेशनल प्रतियोगिता में भी गोल्ड जीत चुकी है। 20, 21 और 22 में जूनियर नेशनल लेवल पर गोल्ड मेडल पर कब्जा कर चुकी है आरजू। हरियाणा के किस जिले में शहरी विकास प्राधिकरण के द्वारा ग्रीन बेल्ट में सम्राट पृथ्वीराज चौहान स्मृति वन को पार्क बनाया जाएगा? ये बनाया जाएगा झज्जर के अंदर। ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का ठीक है। शहरी विकास प्राधिकरण ने ग्रीन बेल्ट में सम्राट पृथ्वीराज चौहान स्मृति वन को पार्क बनाने का काम स्टार्ट किया। इस पे टोटल छः करोड़ रुपए जो है ना वो लगने वाले हैं टोटल आपके। चलिए सर, इसी के साथ ये सेशन होता है समाप्त। आपके लिए है कि हरियाणा मुख्यमंत्री कार्यालय सीएमओ में officer on special duty OSD के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो इस सवाल का ठीक आंसर रहेगा आपका क्या, वो आप ही बताएंगे, खैर मैं बताने वाला था। आप लोगों के लिए कंप्यूटर प्लस आईसीटी का बैच है, Star IQ Application पे है। आप निसंकोच इस बैच को ले सकते हैं, आपको यकीनन बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। इसके अलावा आप हरियाणा जीके की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो केवल हिम्मत बैच ले लीजिएगा। चंडीगढ़ पीआरटी और ग्रुप डी के लिए तो बैच अवेलेबल है ही Star IQ Application पे, आप विजिट कर सकते हैं। और कोई फाइनेंशियल इशू आपको आ रहा है तो आप मुझसे बेझिझक बेबाक तरीके से इस व्हाट्सअप नंबर पे भी शेयर कर सकते हैं मुझसे। शुक्रिया, राधे राधे।